कर दोस्तों फुराना डरी फरम पे आपका स्वागत है आज की जो वीडियो कबर करें ये डोक साफ के फरम पे आगे की डिटेल है वो डोक साफ से लेते हैं दो वैसे दिखाएंगे जिन भाईयों ने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है सस्क्राइब करें बाकी सब्सक्राइब कर सकते हैं तंदूस्त है पूरी फरम के नाम पे सर्च मार के यहां की लुकेशन है जो प्राप्त कर सकते हैं सब्सक्राइब यह जो पहले नमबर में बैस दखा रहे हैं क्या रिटेल है देख सकते हैं तंदूस्त है पूरी यह सरा साथ दिनों की ब्याई हो यह पीछे कटड़ा है और अभी मोक्य का सतरा लिटर दूद त्यार है वीस लिटरी तूद देना है मेले मोले पे लगके बै देख सकते हैं फूरी बड़ी है बैस है और अडर उटर पूरा मजभूत है क्योंकि पूरा टाइट और फिटिंग वाला में रहे अगह लेगी है कि दैख सकते हैं वेसे पूरी बजल दार रहा पूरी की पूरी मजभूत वैस है बांडरे आज 17 लिटर दूद त्यारा है ज तो तीम टेम चाहिए आके देखे चाहिए ओनलाइन मिल्किंग करवाई निकाल के दूगा जी 17 लिए और मेले मुले पे लगके 20 क्यूमेद है जी बड़ी देख सकते हैं पूरी तंदरुस्त बैस है पूरी साफ सुत्री बजनदार और बड़ी अडर क्वाल्टी की है पूरी बड़ी आडर है देख सकते हैं पूरा फिटिंग वाड़ा आडर है तो उपर से चवड़ी है सब्सक्राइब देख लिए जी पूरी और रेट कितना गया जी इसका रेट इसका एक लाग पांच जार रुपे गरपोई तक का रेट है पूरी तंदरुस्त बैस है और दूद बड़ी से बार किया है और उस जंगल की बैस दूद्ध रेटे ज दी दो नहीं की साइए अभी मुख्य का इसके नीचे 14 किलो लूद रेटी है कि यह से काली हो के 14 किलो दूद से स्टार्ट हूई यह बैस देख सकते हैं कौन से बार किया यह यह सेगीन बार किया सबर चाह क सकते हैं जोटी बड़ी है वरी है और साफ सुथरी है हलका सिंग जरूर इसका भी खुल है पर यह जो मारी पुरानी ब्रीड है गर पे आपके कोई बजुर्ग है उन से पूछना इसके बारे में क्योंकि वो पुराने जासे ले जाते हैं उनको द्याना इस इन जोटियों के ब जिसके अभी मोक्य का 14 लिटर दूद रेड़ी है जी 14 लिटर दूद है जो निकाल के खरीज सकते हैं पूरा फिटिंग वाला अडर है टाइट है और रेट कितना गया जिसका इसको पिच्छानमें हजार रुपे में गर पहुंच करवा देंगे सर देख सकते हैं पिच्छा लेक है पूरी साफ सुथ्री जोटी है हाइट वेट और अडर्थन की बहुत ही साथ है पूरी साफ सुथ्री अडर की है और 16 लिटर दूद की पिचानमें में कोई ज्यादा रेट नहीं है आज के दिन इस गर्मी में बाकी सभी भाईयों का वीडियो अंत तक देखने के लि ज़ते हैं